साथियों, आज केवडिया का देश की हर दिशा में, हर दिशा से सीधी रेल कनेक्टिविटी से जुड़ना पूरे देश के लिए एक अधभूत ख्षान है। हमें गर्व से भरने वाला पड़ है। मेमू सेवा शुरू हुई है। डभोई चांदोत रेल लाइन का चौड़ी करण और चांदोत केवडिया के बीच की नई रेल लाइन अब केवडिया की विकास यात्रा में नया आध्याय लिखने जा रही है। और आज जब इस रेलिवे के खारकम से मैं जुड़ा हूँ तो कुछ पुरानी स्मृत्या भी ताजा हो रही है। बहुत कम लोगों का मानूम होगा कि बड़ोदा और रभोई के बीच में नेरोगेज रेलिवे चलती थी। मुझे अक्सर उसमें यात्रा करने का आउसर रहता था। माता नर्वदा के पती मेरा एक जमाने में बड़ा विशेश आकर्शन रहता था, मेरा आना जाना होता था। जिवन के कुछ पल मान्दर्वदा की गोद में बिताता था। और उस समय इस नेरोगेज ट्रेन से हम चलते थे। और ये नेरोगेज ट्रेन का मजा ये था, कि आप उसकी स्पीड इतनी धीमी होती थी, कहीं पर भी उतर जाईए, कहीं पर भी उसमें चड़ जाईए, बड़े आराम से। इवन कुछ पल तो आप साथ साथ चले तो ऐसे लगता है कि आपकी स्पीड जाता है। तो मैं भी कभी इसका मजा लूटता था, लेकिन आज बब वो ब्राड गेज में कनवर्ट हो रहा है। इस रेल कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा लाब, स्टेची आफ यूनिटी देखने आने वाले टुरिस्टों को तो मिलेगा ही, ये कनेक्टिविटी के वडियां के आदिवासी भाई बहनों का जीवन भी बदलने जा रही है। ये कनेक्टिविटी सुभीदा के साथ साथ रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी लेकर आएगी। ये रेल लाइन मान नर्वदा के तट पर बसे करनाली, पोईचा और गरुडेश्वर जैसे आस्त्वा से जुड़े महत्वपुन स्थानों को भी करेक्ट करेगी करेक्ट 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 करेगी।